अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, communication skills को मास्टर करना हर उस शख्स के लिए ज़रूरी है जो कि दुनिया में अपना नाम बनाना चाहता हो। फ्रेंड्स, अगर मैं आपसे पूछूं कि एप्पल कंपनी के फाउंडर्स के नाम बताओ तो आप सबके दिमाग में सिर्फ एक ही नाम आएगा और वो है स्टीव जॉब्स। मगर एप्पल कंपनी की कामयाबी में सिर्फ उनके अकेले का हाथ नहीं है। 1976 में स्टीव जॉब्स ने स्टीव वोज़नियाक एंड रोनाल्ड वेन के साथ मिलकर एप्पल कंपनी की शुरुआत की ताकि वो एप्पल वन के नाम से अपना पहला कंप्यूटर बनाकर उसे लोगों में सेल कर सके। एप्पल वन एप्पल कंपनी का सबसे पहला कंप्यूटर था और इसको डिज़ाइन किया था स्टीव वोज़नियाक ने। अगर देखा जाए तो इस कंपनी को बिल्ड करने में सबसे बड़ा हाथ स्टीव वोज़नियाक का था, लेकिन फिर क्यों दुनिया सिर्फ आज स्टीव जॉब्स को ही जानती है और स्टीव वोज़नियाक को नहीं? इसका रीज़न है communication skills. स्टीव वोज़नियाक एक इंट्रोवर्ट और शाई पर्सन थे। वो अक्सर अकेले में काम किया करते थे। वैसे तो उन्हें टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक्स में उनको काफ़ी इंटरेस्ट था, लेकिन अपनी बात लोगों में बोलना और मार्केटिंग करना उनको नहीं आता था। स्टीव जॉब्स को स्टीव वोज़नियाक से नॉलेज वाकई में कम थी, मगर उसको बोलने का अंदाज आता था और communication skills आती थी। उन्हें लोगों में अपनी बात करना और लोगों को अपनी बात मनवाना और इसके अलावा लफ्ज़ों के ज़रिए अपने प्रोडक्ट को लोगों में बेचना बहुत ही बखूबी आता था, जिसकी वजह से वो हमेशा खुल के दुनिया के सामने आते थे। इसीलिए दुनिया ने उनको देखा और उनको जाना। और ज़्यादा इंटेलिजेंट होने के बावजूद भी स्टीव वोज़नियाक को वो पहचान नहीं मिल पाई जो स्टीव जॉब्स को मिल पाई। इसकी सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह है, communication skills. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को communication skills के कुछ पांच रूल बताने जा रहा हूं, जिनको सीखकर आप बहुत ही चालाकी के साथ अपनी बात मनवा सकते हैं और पब्लिक में अपनी बात कर सकेंगे। तो फ्रेंड्स, आज आपकी लाइफ में एक और ज़बरदस्त वैल्यू ऐड करेंगे। तो चले चलते हैं अपने आज की वीडियो की जानिब। Rule number one, build strong eye contact. If you want to convince a man, talk to his eyes. Friends, ये कहना था अठारहवीं सदी के सबसे पावरफुल लोगों में से एक नेपोलियन का। आई कांटेक्ट बॉडी लैंग्वेज के सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स में से एक है। आई कांटेक्ट को मेंटेन किए बिना कोई भी कम्युनिकेशन इफेक्टिव नहीं हो सकती। आई कांटेक्ट आपके कम्युनिकेशन आई कांटेक्ट आपके कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाता है। आप कितनी देर तक किसी के साथ आई कांटेक्ट मेंटेन कर सकते हो, इससे पता चलता है कि आप कितने कॉन्फिडेंट हो। और अगर आपने किसी भी सक्सेसफुल आदमी की स्पीच देखी होगी तो आपने ज़रूर नोटिस किया होगा कि वो कितनी अच्छी तरह आई कांटेक्ट को मेंटेन करते हैं, जैसा कि Elon Musk, Steve Jobs etcetera. आपने ये ज़रूर नोटिस किया होगा कि वो किस तरह से आई कांटेक्ट को मेंटेन करते हैं। वो जब भी बात करते हैं तो वो अपने ऑडियंस की तरफ देखते हैं और उनकी आंखों में आंखें डालकर बात करते हैं, क्योंकि उनको ये बात मालूम है कि अगर वो आई कांटेक्ट मेंटेन ना करे तो उनकी बात कोई भी नहीं सुनेगा। फ्रेंड्स, किसी के साथ भी बात करते वक्त स्ट्रॉन्ग आई कांटेक्ट मेंटेन रखो। बस इस छोटी सी बात पर अमल करके देखो, आप अपनी communication skills को नेक्स्ट लेवल पर पहुंचा सकते हो, क्योंकि आंख से आंख मिलाकर बात करना सबके बस की बात नहीं। Rule number two.
पहले सामने वाले के इंटरेस्ट की बात किया करो, क्योंकि इस दुनिया में हर आदमी सबसे पहले अपने फ़ायदे का सोचता है और एक चालाक और कॉन्फिडेंट आदमी ये बात जानता है, इसीलिए वो जब भी बात करता है तो वो सबसे पहले सामने वाले के फ़ायदे की बात करता है और फिर अपने फ़ायदे की बात करता है। जबकि आज के टाइम जब भी लोगों से मिलते हैं तो वो सबसे पहले अपने फ़ायदे की ही बात करते हैं। मैंने वो नई गाड़ी ख़रीद ली, मैं पिछले महीने लंदन गया था। ओके ठीक है, आप चले गए, मगर सामने वाले को इससे क्या मतलब? आपको ये देखना चाहिए कि सामने वाला आपसे क्यों मिल रहा है, आपसे उसे क्या फ़ायदा हो सकता है। इस बात को आप चाणक्य एक हिंदू आदमी से बहुत अच्छी तरह सीख सकते हो। जब चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का बादशाह बनाना चाहते थे तो उन्हें ये मालूम था कि ये काम वो लोग अकेले नहीं कर सकते, उन्हें किसी न किसी को अपने साथ ज़रूर लेना होगा। तो उस वक्त भारत के सबसे बड़े राजे पर धनानंद राज करता था, जो चाणक्य का उस वक्त सबसे बड़ा दुश्मन था। चाणक्य ने उस वक्त क्या किया, उसने उस वक्त धनानंद के जितने भी दुश्मन थे एक एक करके अपने साथ मिलाने की सोची। इसी काम के लिए वो सबसे बारी बारी मिलने गए। जब भी वो किसी बादशाह के यानी राजा के साथ मिलने के लिए जाते तो वो सबसे पहले उसके फ़ायदे की बात करते और उस पर ध्यान देते कि वो क्या चाहता है और उसके फ़ायदे की बात किया करते और फिर अपनी बात किया करते थे। फ्रेंड्स, आपको ही बस इसी रूल पर अमल करना है जिसकी वजह से आप हमेशा ही सब लोगों को इन्फ्लुएंस करना सीख जाएंगे। Rule number three, it's not what you say but how you say it is more important. Communication के दौरान मेन बात ये नहीं होती कि आप क्या बोल रहे हो, मगर मेन काम ये होता है कि आप किस तरह से अपनी बात को प्रेजेंट कर रहे हो और उस वक्त आपकी बॉडी लैंग्वेज क्या होती है, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप किसी भी सक्सेसफुल पर्सनैलिटी को उठाकर देख लो, वो जब भी बोलते हैं तो ओपन बॉडी लैंग्वेज के साथ बोलते हैं। बात करते वक्त वो अपने हाथों का इस्तेमाल करते हैं और जब बैठते हैं तो थोड़ा पीछे होकर बैठते हैं, जिससे वो ज़्यादा कॉन्फिडेंस नज़र आते हैं। रिसर्चर्स की माने तो 70% communication skills में आपकी बॉडी लैंग्वेज का होता है और 30% रोल इसका होता है कि आप क्या बोल रहे हो। फ्रेंड्स, इसे एक एग्जांपल के जरिए समझते हैं। मान लो कि आप किसी इंटरव्यू पर जा रहे हो और वहां पर बैठा इंटरव्यूअर आपसे पूछता है कि tell me something about yourself. अब इस बात का आंसर आपके जहन में बहुत ही अच्छे से तैयार है, मगर आप आंसर बहुत ही स्लो वॉइस में देते हो। अब इंटरव्यूअर ये नहीं देखेगा कि आपने कितना अच्छा आंसर दिया है, मगर वो आपकी इस बात को नोटिस करेगा कि आपने बहुत ही ज़्यादा लो टोन में उनको आंसर किया है, जिसकी वजह से फिर वो आपको एक अनकॉन्फिडेंट पर्सन समझेगा। इसीलिए बोलने का तरीका भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसी तरह अगर हम गुस्से का भी एग्जाम्पल ले लें तो गुस्सा हमारे लफ्ज़ों में नहीं होता, बल्कि हमारे चेहरे पर एक्सप्रेशन से मालूम होता है। हमारा चेहरा देखकर ही सामने वाला ये कह सकता है कि ये गुस्सा है। इसीलिए फ्रेंड्स, आप क्या बोलते हो, इसके अलावा आप किस तरह बोलते हो, इसका लोगों पर अच्छा या ख़राब इंप्रेशन पड़ता है। अपने बॉडी लैंग्वेज पर काम करो और इस पर प्रैक्टिस करो और इसे सही करो ताकि आपके communication skills में इजाफा हो सके और नेक्स्ट लेवल पर पहुंच सके। Rule number four, be kind and speak politely. आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी।
Treat peoples as you want to be treated. इसका मतलब है कि आप लोगों के साथ उसी तरीके के साथ बात किया करो जिस तरह से आप चाहते हो कि लोग आपसे तरीके में बात किया करें। फ्रेंड्स, इसके पीछे एक सिंपल सा ही लॉजिक है कि अगर आप किसी के साथ गुस्से में बात किया करोगे तो वो भी आपके साथ प्यार में बात करने वाला तो नहीं है ना। फिर चाहे आप कितने ही बड़े आदमी क्यों ना हो और कितने ही बड़े तीस मार खान क्यों ना हो, हमेशा दूसरों के साथ इज्जत के साथ बात किया करो, क्योंकि जो लोग दूसरों के साथ तमीज़ से बात करते हैं तो उनके साथ भी कोई कभी भी बदतमीज़ी नहीं करेगा। पोलाइटली बात करने कितना ज़रूरी होता है मैं आपको एक कहानी के ज़रिए समझाता हूँ। एक बार एक बादशाह जंगल में शिकार करने के लिए गया। उसके साथ उसके सिपाही भी थे और उसके कुछ वजीर भी मौजूद थे। जंगल में शिकार करते वक्त हिरन का शिकार करने के लिए बादशाह अपने सिपाही और वजीरों से बहुत ही ज़्यादा आगे निकल गया और काफ़ी देर तक वहाँ पर मौजूद सिपाही और वजीर बादशाह का इंतज़ार करते रहे, लेकिन जब बादशाह नहीं लौटा तो उनमें से कुछ वजीर और सिपाही उसी रास्ते में उसी सिमत में चले गए जिस सिमत में बादशाह आगे निकल गया था। तो उनमें से एक सिपाही आगे आगे चल रहा था और एक वजीर उसके साथ घोड़े पर पीछे पीछे चल रहा था। वहीं पास में एक बुजुर्ग आदमी बैठे हुए थे। तो वो सिपाही घोड़े से उतरकर उस बुजुर्ग आदमी पर चिल्लाने लगा कि सुनो बूढ़े आदमी, क्या तुमने हमारे बादशाह को यहाँ से गुजरते हुए देखा है? उस बुजुर्ग ने उस सिपाही का कोई भी जवाब नहीं दिया बल्कि चुप ही रहा। उसके बाद उस वजीर ने प्यारे नरम लहजे में उस बुजुर्ग आदमी से पूछा कि देखिए, आपने हमारे बादशाह को देखा तो नहीं कि वो किस तरफ चले गए हैं? तो उस बुजुर्ग आदमी ने एक तरफ इशारा किया कि इस तरफ बादशाह चला गया है। वजीर ने उसका शुक्रिया अदा किया और वहाँ पर उस ही रास्ते पर चल पड़ा और वहाँ पर सामने उसे बादशाह भी मिल गया। तो यहाँ आपने खुद देख ही लिया होगा कि किस तरह एक वजीर के नरम लहजे में बात करने से उस बुजुर्ग ने उसे कितने प्यारे अंदाज में बता दिया। यानी पोलाइटली बोलने की वजह से उसे उसका जवाब मिल गया और गुस्से में बोलने वाले सिपाही की उसके बाद का जवाब नहीं मिला। अब भले ही ये कोई स्टोरी ही है, मगर इससे मिलने वाले लेसन हंड्रेड परसेंट ट्रू है। अगर आप लोग लोगों के साथ पोलाइटली बात करते रहोगे तो आप लोगों को अपने साथ जोड़ते रहोगे और आने वाले दौर में वो लोग आपकी मदद करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ेंगे। तो इसीलिए पोलाइटली बात करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अपनी communication skills को बिल्ड करने के लिए। रूल नंबर फाइव, स्माइल। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे मेरा एक दोस्त एक वाकया सुना रहा था कि वो कुछ दिन पहले अपने मोटरसाइकिल पर सवार था और वो जाते जाते एक रेलवे फाटक पर रुक गया क्योंकि वहाँ पर रेलगाड़ी गुजर रही थी और रेल फाटक बंद थी, तो वो वहाँ पर रुक गया। मगर जब वो क्रॉसिंग जब खुलती है तो वहाँ पर काफ़ी भीड़ होती है और सारे बाइक्स वाले चाहते हैं कि वो सबसे पहले निकल जाएं। और जो ही ट्रेन चली गई और क्रॉसिंग खुल गई तो वहाँ पर मौजूद सारे बाइक्स वाले एकदम तेज़ी के साथ वहाँ से एक ही साथ निकल पड़े और मैं भी चल दिया। मेरे आगे एक और बाइक थी जिसे मेरी ही उम्र का एक लड़का चला रहा था और उसकी बाइक अचानक से बंद हो गई और मैंने भी अचानक से बहुत ज़्यादा तेज़ ब्रेक लगाकर कंट्रोल कर लिया। इससे पहले कि मैं कुछ कहता तो उस आदमी ने पीछे मुड़कर एक जेन्युइन सी स्माइल दी तो मैं भी मुस्कुरा दिया। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि स्माइल बहुत ही गंभीर सिचुएशन को भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल बना देती है।
जिससे माहौल का सारा का सारा टेंशन ही ख़त्म हो जाता है। उस आगे वाले लड़के ने कुछ भी नहीं कहा, मगर उसने एक स्माइल दे दी जिसकी वजह से सारा माहौल लाइट हो गया और एक मैसेज ये भी दिया कि हाँ भाई होता है यार, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। अगर वो मुस्कुराने की जगह उसकी हालत ख़राब हो जाती तो उस पर एक ज़्यादा बड़ा बुरा इंप्रेशन पड़ता, जिसकी वजह से मुझे भी गुस्सा आता और माहौल ख़राब हो जाता। मगर उसकी मुस्कुराहट की वजह से बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव इंप्रेशन पड़ा। इसीलिए आपकी मुस्कुराहट की वजह से आप तो खुश होते ही हैं और इसके साथ साथ माहौल पर भी खुशगवार असर पड़ता है। इसीलिए जब भी नए लोगों के साथ मिले तो उन्हें मुस्कुराहट के साथ मिला करें। लेकिन दोस्तों, ये चीज़ भी एक लिमिट में ही करनी है। आपने बिला वजह हमेशा हंसते ही नहीं रहना है, क्योंकि वो फिर बैड इंप्रेशंस में आता है। इसीलिए जब भी लोगों से पहली बार मिलो तो एक पॉजिटिव स्माइल के साथ मिला करो। ये आपको लोगों के साथ मजबूत बॉन्डिंग बनाने में एक अच्छा किरदार अदा करती है और ये communication skills में भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। फ्रेंड्स, ये थे वो पांच पॉइंट जिन पर अमल करके आप लोगों के साथ चालाकी के साथ बात कर सकते हैं और लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं और अपनी बात मनवा सकते हैं। मैं एक बार इन पॉइंट्स को दोबारा रफली समराइज कर देता हूँ। नंबर फाइव, आप क्या बोलते हो उससे ज़्यादा ये ज़रूरी है कि आप किस तरह से बोलते हो और, और आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है। नंबर फोर, सामने वाले से मिलने के लिए उससे अपने इंटरेस्ट बताने से पहले उसका इंटरेस्ट पूछ लिया करो कि वो आपसे क्यों मिलना चाह रहा है और आपसे क्या चाहता है, और बाद में अपने इंटरेस्ट की बात किया करो। नंबर थ्री, आप अपने पुराने दोस्तों से मिलते वक्त तो बहुत ही ज़्यादा मुस्कुराहट के साथ मिलते हो, इसी तरह जब अपने नए दोस्त बनाओ तो उनके साथ भी मुस्कुराहट के साथ मिला करो। ये एक काफ़ी अच्छा इंप्रेशन बढ़ाता है। नंबर टू, हमेशा पोलाइटली बात किया करो, इसकी वजह से भी इंप्रेशन अच्छा पड़ता है। और सबसे पहला नंबर पर आई कांटेक्ट, जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप लोगों के साथ मजबूत eye contact eye contact maintain करेंगे तो वो आपको बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट शख्स मानेंगे। इसीलिए आई कांटेक्ट एक बहुत ही बड़ा मोहरा है। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, क्योंकि इसकी वजह से हमें मोटिवेशन मिलती है इसी तरह की और गुड वीडियोस बनाने के लिए। फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं तक थी। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।